भोपाल जिम ऑनर्स ग्रुप ने रोशनपुरा पर पूर्व मंत्री पीसी शर्मा के नेतृत्व में प्रदर्शन किया। पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने जिम संचालकों के 3 महीने का बिजली बिल, किराया माफ करने और मध्यप्रदेश के जिम संचालकों को 10-10 हजार रुपए देने की मांग उठाई है। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट।
जी।
नाम
नाम बताइए।
मोहम्मद शकील हूँ मैं,
अध्यक्ष।
जी बताइए, क्या डिमांड है आपकी और किस तरह की परेशानी?
अध्यक्ष हूँ। सर परेशानी तो आप लोगों को सबको पता है कि पिछले 4 महीने से जिम नहीं खुले हैं और हमारे रोजी रोटी का एक ही सोर्स ही है। सारी चीज़ें ओपन हो गई हैं, स्पा ओपन हो गए हैं, पार्लर्स ओपन हो गए हैं, जहाँ पे डिस्टेंसिंग हो ही नहीं सकती। स्पा में और पार्लर में डिस्टेंसिंग कैसे होगी? और जिम में ऑलरेडी डिस्टेंसिंग होती ही है क्योंकि मशीनें सब 3 से 4 फीट दूर रहती हैं, रॉड ही 6 फीट की होती है। दूसरी चीज़ इम्यूनिटी पावर की बात कर रहे हैं, कोरोना की कोई मेडिसिन नहीं है, सिर्फ इम्यूनिटी पावर से ही आप उससे फाइट कर सकते हैं। तो इम्यूनिटी पावर से ही आप उसको जिस चीज़ से बढ़ती है आप उसी को रोक के रखे हुए हैं।
इम्यूनिटी से बढ़ेगी।
सारा सब कुछ खोल दिया, मॉल खुले हैं, शादी में 50 लोगों से ज़्यादा परमिशन है, स्पा है, पार्लर है, वाइन शॉप्स हैं, तो जिम में ऐसी क्या बुराई है? कोई रीज़न समझ में आया कि रजाई हमारी रोज़ी रोटी है, हमारे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं, हमारा स्टाफ है, उनकी भी रोज़ी रोटी से चलती है। 4 महीने से कैसे सर्वाइव कर रहे हैं? 8 लोगों ने सुसाइड कर लिया है और बहुत सारे लोग डिप्रेशन में हैं। अगर ये नहीं खुलता तो सुसाइड केसेस और बढ़ जाएंगे, तब जाके जिम खुलेगा क्या? अगर नहीं खुलता है तो हमें कुछ अनुदान दें, हमारे कुछ करें, सोचें। हम ठीक है आपकी गाइडलाइन मानने को तैयार हैं कि नहीं खुलता, WHO ने बोला जिम नहीं खोल सकते, लेकिन हमारे बारे में, हमारे परिवार के बारे में तो सोचना चाहिए ना आप लोगों को।
ये पूरे प्रदेश में लॉकडाउन 3 महीने रहा, उसके बाद 1.5 महीने लगभग हो गया अनलॉक पीरियड, और कल एक टोटल लॉकडाउन की फिर प्रैक्टिस हुई, लेकिन जिम नहीं खोले गए। और जिम में हज़ारों लोग काम करते हैं एज ए ट्रेनर, और जो खुद आते हैं वहाँ पे ट्रेनिंग लेने, जो अपनी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं उससे। और जिम के अंदर वैसे ही सोशल डिस्टेंसिंग बहुत रहती है, तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि जो हज़ारों लोग पूरे मध्यप्रदेश में जुड़े हुए हैं जिम से, उनका जिम खोलने की, उसको अनलॉक करने की परमिशन सरकार क्यों नहीं दे रही है। आज ये सैकड़ों की तादाद में जो भोपाल में जो जिम ओनर और जिम में काम करने वाले ट्रेनर्स, ये सब इकट्ठे हुए हैं इस बात को लेकर कि जिम भी खोले जाए। जब आपने मॉल खोल दिए, शादी घर खोल दिए, स्पा खोल दिए, तो बचा क्या?
स्पा खोल
इसलिए जिम भी खोलना चाहिए, जबकि वहाँ तो कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती, जिम में सोशल डिस्टेंसिंग होती है।
स्पा में और पार्लर में।
और ये स्थितियाँ ये हो गई कि लोग बेरोजगार हो गए, घर पे इनके खाने, जिनको खाना अपनी हेल्थ बनाए रखने के लिए ज़्यादा चाहिए होता है, उनको खाना नहीं मिल रहा है। ये स्थिति आ गई है, इसलिए ये मांग है, इसलिए ये एक शांतिपूर्ण तरीके से यहाँ पर जिम ओनर्स ने और जो हमारे बॉडी बिल्डर्स हैं उनने शांतिपूर्ण यहाँ प्रदर्शन किया है और सरकार मांगी। अभी एसडीएम साहब को हम एक ज्ञापन लिख कर देंगे कि पूरे भोपाल ही नहीं पूरे मध्यप्रदेश के अंदर जिम खोले जाएं। एक मिनट इनसे लीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।